नमस्ते डॉक्टर साहब जी, मैं अपने ककड़ी के पौधों को लेकर बहुत चिंतित हूँ। वे स्वस्थ नहीं दिखते। मैंने ककड़ी मोज़ेक वायरस नामक किसी चीज के बारे में सुना है। क्या आप मुझे इसे बेहतर ढंग से समझने में मदद कर सकते हैं?
नमस्ते भाई साहब, बेशक मैं मदद कर सकता हूँ। ककड़ी मोज़ेक वायरस या CMV एक आम वायरल बीमारी है जो ककड़ी के पौधों को प्रभावित करती है। अगर इसका ठीक से प्रबंधन न किया जाए तो ये काफी नुकसान पहुंचा सकती है।
CMV के लक्षण क्या है? मैं अपने पौधों में इसे कैसे पहचान सकता हूं डॉक्टर साहब जी?
भाई साहब, संक्रमित हुई पौधों की प्रजातियों तथा वातावरण की परिस्थितियों के आधार पर लक्षण बदलते हैं। कुछ मामलों में वायरस उपस्थित होता है किंतु लक्षण छिपे या ढके हुए होते हैं। पत्तियों तथा फलों पर पीले से या हल्के हरे धब्बे या पीली छींटें दिखाई देती हैं। किनारे की शाखाओं तथा पत्तियों के डंठलों की लंबाई में वृद्धि बढ़ जाती है, जिसके कारण पत्तियों तथा डंठलों में नीचे की ओर मुड़ाव आ जाता है। नई पत्तियां सलवटों से भरी हुई और संकरी तथा पूरा पौधा ही बुरी तरह से अविकसित झाड़ियों जैसा दिखता है। फूलों पर सफेद धब्बे दिखाई दे सकते हैं। फलों पर ऊपर की ओर तने हुए उभार बन जाते हैं जो उन्हें बाजार में बेचने लायक नहीं रहने देते।
ये गंभीर लगता है डॉक्टर साहब जी। डॉक्टर साहब जी, खीरे के अलावा ये किन किन फसलों में पाया गया है?
खीरे के अलावा भाई साहब ये खरबूज, जुकीनी, कद्दू, तंबाकू, टमाटर, करेला में पाया गया है।
डॉक्टर साहब जी, ककड़ी मोज़ेक वायरस CMV के बारे में जरा विस्तार से बताएं।
यह विषाणु 60 से 80 विभिन्न प्रकार की प्रजातियों के एफिड द्वारा ले जाया तथा प्रसारित होता है। प्रसार के अन्य तरीकों में संक्रमित मिट्टी या कलम और किसी के हाथ या उपकरण से संक्रमण शामिल होता है। CMV फूलों की बारहमासी खरपतवार में वर्ष भर रह सकता है और कभी-कभी स्वयं फसल की जड़ों, बीजों तथा फूलों में भी रह जाता है। प्राथमिक संक्रमण में विषाणु नए उगने वाले पूरे अंकुर में उभरता है तथा ऊपरी पत्तियों तक पहुंचता है। इन पौधों पर पलने वाले एफिड इन्हें अन्य धारकों, द्वितीयक संक्रमण तक ले जाते हैं। विषाणु पौधों के विभिन्न अंगों के मध्य लंबी दूरी तक परिवहन के लिए धारकों के वाहिकीय ऊतकों का उपयोग करता है।
मैं समझ गया डॉक्टर साहब जी। मैं अपनी फसलों को इस वायरस से संक्रमित होने से बचाने के लिए क्या कर सकता हूँ?
निवारक उपाय महत्वपूर्ण है भाई साहब। वायरस मुक्त बीजों का उपयोग करें। हमेशा प्रमाणित वायरस मुक्त बीजों या प्रतिरोधी किस्मों का उपयोग करें। वनस्पति के प्रसार में काम आने वाले औजारों तथा उपकरणों को जीवाणुमुक्त करना सुनिश्चित करें। एफिड्स को नियंत्रित करें। CMV अक्सर एफिड्स द्वारा फैलता है, इसलिए इन कीटों को नियंत्रित करने से संक्रमण का जोखिम कम हो सकता है। संक्रमित पौधों को हटाएं, अपने पौधों का नियमित निरीक्षण करें और वायरस को फैलने से रोकने के लिए लक्षण दिखाने वाले किसी भी पौधे को हटा दें। खरपतवार नियंत्रण। खरपतवार CMV को होस्ट कर सकते हैं, इसलिए अपने खेतों को खरपतवार मुक्त रखना महत्वपूर्ण है। फसल चक्रण। मिट्टी में वायरस के निर्माण को रोकने के लिए फसलों को घुमाएं।
ये मददगार सुझाव है डॉक्टर साहब जी, लेकिन क्या होगा अगर मेरे पौधे संक्रमित हो गए? क्या CMV को नियंत्रित करने के लिए कोई जैविक तरीके हैं?
हाँ भाई साहब, ऐसे जैविक तरीके हैं जिनका आप उपयोग कर सकते हैं।
नीम के तेल का छिड़काव करने से CMV के वेक्टर एफिड्स को नियंत्रित करने में मदद मिल सकती है। कीटनाशक साबुन, ये भी एफिड आबादी को कम कर सकते हैं। रिफ्लेक्टिव मल्च रिफ्लेक्टिव मल्च का उपयोग करने से एफिड्स को दूर रखा जा सकता है और CMV की घटनाओं को कम किया जा सकता है। मैरीगोल्ड जैसे साथी पौधे लगाने से एफिड्स को रोकने में मदद मिल सकती है। पत्तियों पर खनिज तेल का छिड़काव एफिड को उन्हें खाने से रोक सकता है और इस प्रकार इनकी संख्या बढ़ने से रोकी जा सकती है।
ये जानकर बहुत अच्छा लगा डॉक्टर साहब जी, लेकिन अगर जैविक तरीके पर्याप्त नहीं है तो मैं कौन से रासायनिक नियंत्रण का उपयोग कर सकता हूँ?
यदि उपलब्ध हो तो जैविक उपचार के साथ निवारक उपायों के एक एकीकृत दृष्टिकोण पर हमेशा विचार करें। CMV के विरुद्ध कोई प्रभावी रसायन उपलब्ध नहीं है, न ही कोई ऐसा रसायन है जो पौधों को संक्रमित होने से बचा सके। साइपरमेथ्रिन या क्लोरपाइरिफोस वाले कीटनाशकों का उपयोग एफिड्स के विरुद्ध पत्तों पर छिड़काव के रूप में किया जा सकता है। रासायनिक नियंत्रण आपका अंतिम उपाय होना चाहिए, लेकिन यदि आवश्यक हो तो आप उपयोग कर सकते हैं। इमिडाक्लोप्रिड जैसे एफिड्स को लक्षित करने वाले कीटनाशकों का उपयोग करें। हमेशा अनुशंसित खुराक और सुरक्षा दिशानिर्देशों का पालन करें। कुछ रासायनिक उत्पाद हैं जो virus प्रतिकृति को रोक सकते हैं, लेकिन इनका उपयोग सावधानीपूर्वक और कृषि दिशानिर्देशों के अनुसार किया जाना चाहिए।
धन्यवाद डॉक्टर साहब जी, अब मैं बहुत बेहतर जानकारी प्राप्त कर रहा हूँ। मैं निवारक उपायों से शुरुआत करूंगा और अपने पौधों पर नजर रखूंगा। अगर जरूरत पड़ी तो मैं जैविक तरीके आजमाऊंगा और रसायनों का इस्तेमाल सिर्फ अंतिम उपाय के तौर पर करूंगा।
यह एक अच्छा तरीका है, भाई साहब। निगरानी और शुरुआती पहचान ही अहम है। अगर आपको कभी और सहायता की जरूरत पड़े तो बेझिझक संपर्क करें।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब जी, आपकी सलाह अमूल्य है।
आपका भी धन्यवाद भाई साहब। खीरे की फसल के लिए शुभकामनाएं। कृषि में अपनी जानकारी बढ़ाने के लिए हमारे चैनल krishi gyan को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।